सब्सक्राइब करते हैं आज का लेक्षर हमारा पॉलिनॉमेल्स इन वन वेरियेबल्स ठीक है अगर आप चैनल में नहीं हो तो आप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन रभाना मत भूना ठीक है सब्सक्राइब करते हैं आज का लेक्षर हमारा पॉलिनॉमेलस इन वन वर्येयेबल्स ठीक है तो पॉलिनॉमियलस इन वन वेरियेबल्स कि चैनल रचेल चैनल में दर्टेन लुड़न एक या इसका होती है या इसकी जो निवे स्वाटो होते हैं वो क्या होते हैं अगर हमारा कोई भी चांज या कोई भी एक्स्प्रेशन सिर्फ एक वैर्येबल से मिलके बनता उसको क्या बोटता है पॉलिनॉमल्स इन वंवन वेर्येबल ठीक है अगर हम यह नहीं देखते यह तो नौर्मल बता दिये है मैंने अगर हमारा लिखा हुआ है 2x plus 7 ये क्या हो गया polynomials in one variable because इसमें variable क्या है हमारा सिर्फ one है ठीक है एक example ये दे दिया एक example ये दे दिया दूसरा example क्या हो सकता है इसका अगर मैं कह दो 2x square plus 4x plus 7 ये क्या होगा ये होगा polynomials in one variable में of course होगा because x ही हमारा क्या है single variable है और ये हमारा क्या क्या करेगा polynomials in one variable में exist करेगा अगर आपके सामने question आ जाता 7x square plus 4x plus 7y ये क्या आपका polynomials in one variable होगा नहीं होगा ठीक है because इसमें क्या होगा x और x और y variable exist कर गया तो क्या होगा ये polynomials in one variable नहीं होगा ठीक है तो इसका मतब्द क्या हुआ कोई भी expression या कोई भी terms जो हमारे given होते हैं उसमें से सिर्फ variable क्या होना चाहिए single variable का होना चाहिए उसको क्या होते हम polynomials in one variable ठीक है अब क्या हम देखेंगे जीरो वरियेबल या जीरो पॉलिनॉमियल या जीरो पॉलिनॉमियल जैसे कि जीरो पॉलिनॉमियल मैंने लास्ट में बताया था इसकी डेफिनेशन में लिखेंगे बता रहा हूं अगर इसका मतलब क्या मतलब इसका मतलब क्या है हो गया अगर हमाय पास मैं इसको एक्जांपल दो अगर आपको इसका एक्जांपल जैसे लेते हैं हम इसका एक्जांपल हमने लिया 2x2 2x2 plus minus 2 तूरी यहां पे लिलो 2x2 minus 2 ठीक है यह क्या होगा हमारा एक polynomial है अगर हम यहां पे क्या कर दे by यहां पे क्या कर दे हम अगर मैं इसको सुल्जाने जारा हूँ हमारा क्या expression 2x2 minus 2 है ठीक है यहां पे हम क्या कर दे by putting value of x is equals to minus 1 ठीक है कर दें हम यहाँ पर तुई इसका क्या निकल के आएगा ये 2 minus 1 का whole square minus 2 अगर इसको minus 1 into minus 1 करते है क्या बन जाता है plus का 1 बन जाता है हमारा तो ये क्या बन जाएगा 2 into 1 minus 2 मतलब 2 minus 2 is equals to 0 तो ये expression की value हमारी क्या आगई 2 x square minus 2 is equals to 0 आगई न वेर x is equals to minus 1 ठीक है इसका मतलब क्या होगा हमारे पूरा expression क्या हो गया whole expression will be 0 ठीक है तो ये क्या बन गया हमारा ये बन गया 0 polynomial ठीक है ये 0 polynomial कैसे बन गया because x की value हमारे पास यहाँ पर क्या थी minus 1 थी minus 1 हमने expression में put किया expression को solve किया उसकी value क्या निकल गया गया जिरो निकल गया गया इसका मतलब क्या हो गया ये expression जो क्या है वो 0 polynomial में exist करता है ठीक है पिर अब इसके बाद हम इसकी जो theorem है reminder theorem है वो मैं बता रहा हूँ लेकिन उसके पहले मैं एक आपको example बता दूँ यह कह सकते हैं एक formula बता expression अगर कोई भी expression P of K ठीक है P of K is equals to AX plus B यही होता है हमारा normal expression ठीक है P of K is equals to X plus B हमारा क्या है यह polynomial है यह expression है ठीक है तो हम यहां पर देखेंगे कि K is equals to मतलब K है यह जो यह variable की वह है यह जो X हमारा यह क्या है वरियेबल है ना तो वरियेबल की वैलू वैलू क्या निकलती है अगर हम देखे AX is equals to minus B आ जाएगा अगर हम लिखे AX plus B को क्या लिखें AX is equals to minus B आ जाएगा ना अब हमें कैसे यह variable की वैलू चाहिए ना वरियेबल की वैलू चाहिए तो हम क्या करेंगे इस कोफिशेंट को यहां shift कर देंगे तो यह क्या बन जाएगा X is equals to minus B upon A यह क्या आगया हमारा variable की वैलू आ गई मतलब यह जो K is equals to क्या हमारा X equals to minus B by A और कह सकते है हम K is equals to minus B by A यह कह सकते है ना इसको हम कैसे दिनोट करेंगे इसको हम कैसे दिनोट करेंगे के लिक वस्ट फू- अ कांस्टेंट अपन कोफिशियंट अगे जो मैं नेक्स्ट रिमाइंडर फिरम बताने जा रहा हूं उसके काम आएगा क्या होगा इसका मतलब क्या हुआ जैसे मैंने यह वेरियेबल इसका मतलब क्या हुआ जैसे मैंने इस वेरियेबल ना गिवन हो ठीक है तो यह मारा कॉंस्टेंट हो गया कॉंस्टि यह रहा ह्म कोफिशिंट यह था एकस के साथ का अधा एक हमने शिप्ट कर दिया नीचे तो यह क्या गया ध्यलहमने ने betar हमारा क्या coefficient of variable तो इसलिए हमारा ये ये फॉर्मुला जन्रेट हो गया के रिकोर्ट्रू माइनस कॉंसेंट अपन कोफिशेंट अप वरियेबल ठीक है तो अब हम क्या देखने वाले है रिमाइंडर थे रहा हूं ठीक है अब है अब अब आपको बताई है थे अंड लेट बी बी क्या है कोई वरियेबल है लेट बी- अब अब लेट नंबल थे तेक है उद्रेड वे जीए अफ इस डिवाइड बाय लीनियर पॉलिनाविम्यल इस x minus b मतलब क्या है हमारा ये g of x जो हमारा given polynomial है वो अगर x minus b से divide किया जाता है ठीक है वो अगर x minus b से divide हो रहा है and then the reminder is p of b इसका मतलब क्या हुआ अगर x minus b जो given हमारा क्या है given हमारा polynomial है वो अगर x minus b से divide हो रहा है तो मतलब क्या होगा p of b उसका reminder होना चाहिए ठीक है मैं इसका example लेता हूँ suppose x की power 4 plus x 3 plus x square plus x plus 1 ठीक है is divided by x minus 2 ठीक है यह हमारा पास given question है आप इसको क्या करना है हमें solve करके बताना is divided by x minus 2 और not मतलब यह हमारा जो given question है यह x minus 2 से divisible है या नहीं है ठीक है यह बताना है हमें तो हम इसका solution कैसे करेंगे अगर हम देखें यह जो हमारा little x minus 2 little x minus 2 is equals to 0 कर लिया हमने ठीक है तो यहां से अगर इसको shift करेंगे तो x की value क्या आ जाएगी तो आ जाएगी अब हम क्या कर देंगे by putting value of x in our g of x यह हमारा given को g of x से इस पर क्या करेंगे अब हम x की value पूट करेंगे सपोज x की value हमने क्या रख था तू पावर 4 प्लस तू तू पावर 3 प्लस तू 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 पावर 2 प्लस तू प्लस वन एकर दिया हमने एक आप अगर इसको कल्कुलेट कर रोबत कर क्या बनेगा यह तू तू पावर पूर मतलब 16 तू पावर 3 मतलब 8 प्लस तू पावर 2 मतलब 4 अदध प्लस 2 1 प्लस 3 यह निकल गया हमारा तो यह हमार अगर आप इसको अड़ करोगे तो यह क्या बन जाएगा हमारा 20 और यह plus 11 मतलब क्या बन जाएगा यह हमारा 31 बन जाएगा ठीक है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि हमारा यह जो given expression है यह divisible है किस से x-2 से ठीक है इसका मतलब क्या हुआ यह हमारा जो expression है यह divisible है इसका मतलब reminder theorem हमारी जो थी वो actual में सही है ठीक है क्या कि हमने यह जो given था expression उसी का use करके हमने क्या कि उसकी value अपने expression में put कर दी करने के बाद हमारे पास reminder निकल के आ गया इसका मतलब क्या हुआ यह यह value true है ठीक है अगर यहां पर हमारी यह real number value नहीं आती मतलब कोई root में आ जाती या कुछ rational rational number के form में आ जाती तब इसका sense क्या बनता यह इससे exactly divisible नहीं है x minus 2 से ठीक है तो guys अब हम क्या देखने वाले हैं factor theorem के बारे में ठीक है factor theorem का statement क्या होता है if x minus c is the factor of polynomial of p of x what it means अगर कोई हमारा polynomial p of x given है suppose x square plus 3x and so on कुछ भी given है is the factor of polynomial if p of c is 0 अगर मैं कहूं कि यह term अगर आपको given है अगर हम यहाँ पे x की value x plus 1 यह इसका factor है कब कहेंगे इसको इसका factor है जब हमारा p of c जो है वो क्या होगा फूरा 0 का मतलब यहाँ से हम x plus 1 is equal to 0 और x equals to minus 1 x की value निकल गई यहाँ जब हम इसको put करेंगे तो यह term का resultant कितना आना चाहिए 0 अगर 0 resultant आता है तब हमारा क्या बनेगा यह इसका factor बनेगा और इसको ही हम क्या बोलते है factor theorem बोलते हैं ठीक है सेम इसका wise versa अगर इस polynomial का resultant हमारा 0 आ रहा है इसी भी value से तो वो उसका क्या बनेगा factor बनेगा ठीक है क्या बनेगा उसका factor बनेगा जैसे मैं एक example लेकर आपको समझाता हूं suppose x square plus 2x minus 15 is 15, x plus 5 is a factor of given p of x ठीक है क्या मतलब हुआ यह हमाई given p of x है x plus 5 is a factor of given p of x मतलब यह इसका factor है या नहीं है यह हमें क्या करना है satisfy करके बताना है ठीक है तो इसको हम देखते हैं कैसे satisfy करेंगे हम solution देखते हैं हमारा let यह हमारा क्या given है x plus 5 given है ठीक है x plus 5 को हमने convert किया x की value में इतनी है आ गई x की value आ गई minus 5 ठीक है x की value put कर दी कहा हमने अपने equation में x की value minus 5 का whole square plus 2 into minus 5 minus 15 ठीक है ना इसको calculate किया कितना आ गया यह 25 minus 5 into 10 minus 15 आ गया 25 में से 10 less हुआ कितना आ गया 15 minus 15 resultant कितना आ गया 0 मतलब इस equation का resultant 0 आ रहा है का जब हमने x की value क्या रख दी minus 5 मतलब क्या हुआ यह x plus 5 इसका क्या हो गया factor है सो इसी calculation से या इस solution से हम क्या कह सकते हैं यह जो given x plus 5 given है यह इस way of x का factor है और इसी को हम क्या बोलते हैं factor theorem बोलते हैं ठीक है तो factorization एक अलग method है और यह अलग term है लेकिन यह factor theorem है यह अलग theorem है आपको इसको satisfy करके दिखाने होगी अगर आपके सामने लिखके आगया प्रूब है factor theorem ठीक है अगर लिखके आगया प्रूब factor theorem प्रूब करने तो आपको यह कोई भी normal equation लेनी होगी फिर उसका एक factor जिन्रेट करना होगा automatically मैं आपको जैसे जैसे ही आपको factorization समझ में आ जाएगा वैसे ही आप factor theorem को प्रूब कर पाऊगे ठीक है तो अब चलते है factorization की तरफ तो अब हम क्या देखने वाले है factorization of polynomials ठीक है तो इसका statement क्या है process of expressing the polynomials as the product of two or more polynomials इसका मतलब क्या हुआ कि ऐसा कोई process जो polynomial को जब हम expression लिखा होता है उसको define करना किसमे product of two or more polynomials what it means suppose ax square plus bx plus c हमारा given है ठीक है कोई equation इसको जब हम convert करते हैं मतलब a plus b into x और हम यह एक factor लिख दे x plus a और x plus b यह क्या बन गया यह इसके product of two or more polynomials यह polynomial है अलग-अलग ठीक है यह क्या single variable polynomial मैंने भी last lecture में बता रहा था है ठीक है तो यह दो product मिलके क्या बना रहा है यह हमारा above equation बना रहा है ठीक है मैंने भी factor theorem में बताया है यह अगर दो टम इसको satisfy कर रहा है तो यह इसके factor है अगर नहीं कर रहा है result in zero नहीं आ रहा है what it means यह दोनों भी इसके factor नहीं है ठीक है तो अब हम क्या देखते है इसका example लेते हैं ठीक है वह कैसे solve करेंगे suppose हमने लिए इसका example x square plus 2x minus 15 लास्ट वाल example लेकर चलते हैं ठीक है वहां पर हमने क्या देखा था वहां पर हमने देखा था x plus 5 इसका factor था ठीक है x plus 5 क्या था इसका factor था अब यहां पर देखें x plus 5 को यहां पर में निकालना है या चेक करना है या single एक ही factor आता है या फिर कोई और भी इसका factor आ रहा है ठीक है तो हम simply क्या करेंगे यह कि इसका sort method अगर कभी भी two degree आपको polynomial given है two degree polynomial तो उसको solve कैसे करते हैं अगर तक होज ax square plus bx plus c given है ठीक है इस पर क्या करना होता a into c कर दो a into c कर दो और ऐसे break करो इसको break for getting b of x ठीक है इस a into c x square को ऐसे break करो कि हमें क्या मिल जाए b of x मिल जाए ठीक है तो यहां पर यह 15 है यह x square है तो यह 15 x square को हमें कितने method पे ब्रेक करना कि हमें plus का two x मिल जाए ठीक है तो इसके factor कितने होंगे x into 15 x 15 x into x और 5 x into 3 x 3 x into 5 x ठीक है यह यह चार प्रेक्टर्स आ गए हमें हमें क्यासी यह प्लस का two x से यह अगर हम x से माइनस 15 x सब्टेक्स करें कितना आएगा सब्सकों माइनस 14 x नहीं चाहिए हमें 15 x को से करेंगे फ्लस 14 x नहीं चाहिए हमें 5 x को 2 x 3 x से करेंगे फ्लस का 2 x यहीं चीकी requirement है नहीं यहां 3 x से 5 x क करेंगे minus 2 x इसके requirement नहीं हमें क्या होगा इसका factor 5 x minus 3 x ठीक है तो यह क्या लिखिंग x square plus 5 x minus 3 x minus 15 अगर आप इसको solve करो तो यह resultant आपको उपर वाले equation में लेगे ठीक है अब हमें क्या कर नहीं इसको दो पार्ट में कर लो ठीक है दो पार्ट की बाद यहां पर देखो आपको अगर माइनस प्लस करें तो माइनस रिजल्ट देगा हमें फिफ्टी इन से डिवाइड कितना आ गया 5 आ गया पिर हमने क्या किया ये सेम ये सेम इसको अलग कर लिया हमने ठीक है ये बचलाना X और X-3 इसको अलग कर लिया हमने ये क्या निकला है ये दो फैक्टर निकला है किसके इस गिविन एक्वेशन के ठीक है ये दो फैक्टर किसके निकला है इस गिविन एक्वेशन के वा आता हूं x-3 मतलब x की value 3 x की value 3 अगर यहां put करके देखो आप क्या निकलता है 3 का square 9 plus 2 into 3 minus 15 क्या निकल के आएगा 6 15 minus 15 is equals to 0 resultant क्या आगे आपका 0 इसका मतलब यह दोनों factor भी इसके exist कर रहे हैं क्या मतलब हुआ इसका यह factor यह factor मिलके क्या बना रहा है यह equation बना रहे ना तो जब यह दो product मिलके बना रहा है product of two or more polynomials is the process of expressing of the polynomial is known as factorization of polynomial तो इसको हम बोलते हैं factorization of polynomial तेके factor theorem में क्या था हमें factor given था उसको satisfy कराना था characterization में क्या किया हमने जो equation given है उस equation को हमने solve किया solve कैसे किया मैंने process आपको यहाँ पर समझाया यह चीज जैसे आप करोगे ना कई सारे questions जब आप solve करोगे तो आपको यह easily way में पता चल जागा कि कौन सा factor यहाँ पर करेंगे कि plus या minus करेंगे जिससे हमें B of X में मिल जाए ठीक है तो हमने इसको अलगरा term में कर दिया यह same factor देखे same factor हमने a कर दिया यह जो दो बच रहे थे इनको एक साथ कर दिया यह दो factor हमारे निकलाए ठीक है अब क्या करते हैं next example देखते हैं इसका ठीक है एक हमने simple सा example ले लिया क्या ले लिया x square minus x minus 6 अब हमें क्या करना इसका factorization परफॉर्म करना ठीक है तो इसका solution परफॉर्म करते हैं जैसे मैंने अभी आपको क्या बताया था normal constant term से square by item का multiplication क्या मिलेगा हमें minus का 6 of x square मिलेगा अब हमें क्या करना बी of x मिलना चाहिए मतला वो भी minus का हमें minus का x gain करना वो कैसे मिलेगा इसके कितने factors हो सकते हैं अगर आप देखो इसके factors हो सकते हैं सबसे पहले खुद का factor हो जाता है x into 6 of x और 6 of x ये इससे मिल जाएगा फिर बचते हैं इसके क्या है एक और factor आता है 3 of x into 2 of x माइनस कर लो इस पे और into 3 of x into माइनस 2 of x ठीक है ये 4 factor इसके निकलेंगे ना अब हमें क्या देखना है माइनस का हमें क्या चाहिए x चाहिए अगर हम देखो इसको इसको माइनस करेंगे क्या मिलेगा माइनस का x मिलेगा माइनस का x मिलेगा अगर इसको और इसको माइनस करेंगे positive x मिलेगा हमें नहीं चाहिए है यहां से मैनस करेंगे मैनस कफाइब ओर नहीं चाहिए यहां से माइनस एकस-डी एकस-डी ट्री 102-6 ऐसके इसके था अब क्या करेंगे, यहां से common क्या मिला है हमारा, x common ले लो, x minus 3, यहां से, plus, suppose अपने common ले लिया, और यहां से 2 common ले लिया, यहां से 2 common ले लिया, यह क्या निकल गया है, x minus 3, यही बने गा, इसको आप simplify करो, यही मिलेगा, x into x, x square, x into 3 minus of 3x, 2 into x, 2 into minus of 3 minus 6, ठीक है, अब इसके आगे क्या देख रहा है हो, यह और यह same है, आपको simply same procedure apply कर देना, x minus 3 कर दिया, x और यह plus 2 अलग है, तो x plus 2 यह, अलग से निकाल लिया, यह क्या हो गया हमारा, x minus 3 और, यह क्या हो गया हमारा, x minus 3 और, x plus 2, क्या मिल गए हमारे, यह दो factor मिल दो factor किसके मिल गए है, यह इस equation के, ठीक है, x minus 3 और, x plus 2, यह इस expression के हमें factor मिल गए है, तो यह क्या था हमारा factorization of polynomial, ठीक है, तो अगर वीडियो अच्छे लगी तो please like, share and subscribe, अगर आपको कोई doubt है, तो आप वीडियो के comment section में drop कर देना, मैं उसको clear कर दूँ है, ठीक है, so have a good day and enjoy your day